तो जैसे कि आपको पता ही होगा कि आज मैं एक्स्प्लेइन करने वाली हूँ और इस मर्मलैड का एपिसोड 5 वट उस्से पहले प्लीज गाई सब्सक्राइब तो माई चैनल क्योंकि अब मैं डेली वीडियोस अफ्लोड करती हूँ सिर्फ और सिर्फ आपके लिए अगर आप मेरी वीडियोस को स्टर्टिंग से देख रहे होगे तो आपको पता ही होगा कि पहले मैं वीडियोस को उपलोड करने में एक या दो दिन का टाइम लेती थी पट अब मैं इसा नई कर रही हूँ मैं सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए डेली वीडियोस को अपलोड कर तो अपने दोस्तों के शाख शेयर भी एंड गाइस मेरे स्टाइक एंड गेमिंग चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो जहां भे में बहुत सारी मस्ति करने वाली हूं अपने प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर्स के साथ तो जली से जाओ लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में द एपिसोड फाइफ के शुडवात 17 संचुरी से होती है जहां पर हम दो आदमियों को देखते हैं जो कि लेट नाइट जंगल को पार कर रहे होते हैं तब ही उनके सामने कुछ सैनिका जाते हैं एंड उन दोनों से पूछते हैं कि तुम लोग हो कौन और तुम दोनों रात को बॉर्डर क्रोस क्यों कर रहे हो आफ्टर दैट सैनिको का हैड उन दोनों में से किसी एक के उपर तलवाज चला देता है बट उसकी चोट दो मिनेट के अंदर ही गया हो जाती है तो हैड अपने सैनिकों से कहता है कि यह लोग तो नॉर्मल इंसान नहीं है बल्कि यह दोनो को पकड़ी लेते हैं जिसमें काफी सारा गोल्ड होता है एक लेडर होता है और उस लेटर को देखने के बाद उन्हें पता चलता है कि इन वेंपार्स का प्लान था आट राज्यों में आकरमन करने का ताकि यह लोग वहां पर राज कर सकें जिसके बाद उनमें से एक सैनिक यह बाद जाकर कंटरी में सभी को बता देता है देन हमें कुछ डेट बॉडिस दिखाए जाती हैं जिनके नक पे काटने का निशान होता है देन हमें बैग्राउंड से आवाज आती है कि आप सभी को मॉंस्टर से बचके रहना है जो कि अपना पेट भरने के लिए आपका खुन पीते हैं आफ्टर दैट यहां पर इंट्रोडक्शन होता है हमारे 17 सेंचुरी के जे मीन एंड सी हो का एंड हमारे 17 सेंचुरी के सी हो एक नॉर्मल हुमन बिंग है ना की वेंपायर उससे भी ज्यादा सौकिंग पैक्ट तो यह है कि 21 सेंचुरी के दोनों दुस्मन यहां पर बेस्ट फ्रेंड्स हैं बट वो दोनों एक गुसरे से कंप्लीटली अपोजिट होते हैं मतलब कि हमारा जंग जे मीन एक होश्यार बच्चा होता है जिसका मन पढ़ाई में कुछ जादा ही लगता है एंड जे मीन एक ऐसा बच्चा है जो कि बिलकुल हमलों की तर है कि क्या तो आपना कांट बन बंकर लेता है तो कहता है कि का समद्श्पन में होगा होते मतलब कि मेरी जगे तू होता है य तक लडाब कोammen कोमें चौकी जो जिसके बाद शीयो जेम Means को परिशान करता है तो जेमिन कहता है कि तु चाहता क्या है तो शीयो कहता है कि मैं ये चाहता हूँ की तू मेरे साथ केल कशिकimes आप उस्टार्ट चाहल खुर्ट हो था था रड़्यू अपर आगर तेरे पास वरियर प्रहते था यह तो लेकर उसके डैड उसके काफी जादा गुसा करते हैं कि क्या तुम लड़की हो जो खून देखकर लड़कियों की तरह डर जाते हो तो हमारी फैमली के लिए कलंग हो और कुछ भी नहीं जेमीन सीओ का बंपायर बाली बुक देते हुए कहता है कि तु प्लीज इस बुक को छुपा दे वरना अगर किसी को पता चल गया कि इस बुक को हमने पढ़ा है तब तो हमारी वाट लग जाएगी यानि कि हमें पनिश्मेंट मिलेगी तो CEO कहता है कि पनिश्मेंट से डरता ही कौन है एंड देन वहाँ से भाग कर जाने लगता है तो Jamin कहता है कि तु जा कहा रहा है क्योंकि हर रात तु घर से गाइब रहता है तो CEO कहता है कि मैं एक ऐसी जगे जा रहा हूं जहां पर इन किताबों की स्मेल दूर दूर तक नहीं आती है आफ्टर दैट हम वेंपार्स के एक छोटे से ग्रूप को देखते हैं जहां पर वो सभी आपस में बाते करते हैं मस्ती करते हैं एंटन फाइट करने लगते हैं तो बैकमारी के डैट जो कि उन सभी के हेड होते हैं कहते हैं कि तुम लोग ऐसे भी है मत करो कि तुम लोग हूमन्स हो एंड मैंने तुम्हें यहां पर इसलिए बुलाया है क्योंकि हमारे राज के राजा को 20 टेट बॉडिस मिली हैं जिन में ब्लड का एक कत्रा भी नहीं है मतलब कि उनके ब्लड को बैंपायर ने सख किया है तो वहां पर बैटे बबाजी कहते हैं कि यह काम किसी और कर नहीं वलकि वासा वान के वनसंगू क्लैन का होगा जो कि ऐसे वंपायर को ग्रूप या फिर समुदाय होता है जो कि हीउमन ब्लड को सक करते हैं एंड हीउमन ब्लड के बिना जिन्दा नहीं रह सकते हैं वासा वान की वंपायर क्वीन उसंग पर काफी ज़्यादा गुसा कर रही होती है एंड कहती हैं कि अगर हमने उन्हें गोल्ड एंड मैप दे दिया होता तो हमारी विक्टरी निश्चित थी मतलब कि हम आर्ट राज जो मिराज अराम से कर सकते थे एंड देन कहती हैं कि अगर हमारा दूसरा सैनिक उन्हें जिंदा मिल गया उससे कहती है कि तुम बैंचेन क्लैन को सर्च करो जो कि human blood को नहीं बलकि animal blood को drink करते हैं and humans के साथ उनके servant की तरह रहते हैं वहीं दूसरी तरफ हम जेमिन के dad को देखते हैं जीने पता चल जाता है कि उन 20 आत्मियों को किसी और ने नहीं बैंपायर्स ने मारा है क्योंकि उनके बॉड़ी में खून बिल्कुल नहीं है और नेक पे निसान हैं आफ्टर यहां पर इंट्रोड़क्शन होता है हमारी 17th century की बैक मारी का जो की काफी सरारती और हसने वाली गर्ल होती है और अपने माम के साथ बैट कर संड्रेस से बचने के लिए संप्रोटक्शन जूस पी रही होती है नेक्स्ट मॉर्णिंग सी हो के dad जेमिन के पास आते हैं और उसे कहते हैं और जेमिन को काफी जादा डाटते हैं और कहते हैं कि तुम उसके रूममेट हो और तुम नहीं पता कि वो कहां गया है साम होने से पहले तुम सी हो को ढूंड कर मेरे पास लाओ जिसके बाद हमारा जेमिन सी हो को ढूंडने जंगलों में जाता है बड तब ही उसे प्यारी सी बासुरी की आवास सुनाई देती है और आफटर देट जेमिन उसे फॉलो करता है और 17 संचुरी में पहली बार मुलाकात होती है हमारे दोनों मेल लीड्स की जिसी हमारा मेल लीड देखता ही रजाता है जैसे ही हमारा मेल लीड अपना बलड देखता है तो वह वहीं पे बेहोश हो जाता है तब ही वहाँ पे हमारी फीमेल लीड याने की बैक मारी आती है और जेमिन के पैरों से पोईजनस बलड बाहर निकालती है बट अब क्योंकि हमारे जेमिन का ब्लड को जादा ही स्वीट था तो हमारी बैक मारी उसकी ब्लड के लिए ट्रैक्ट हो जाती है और वह अपने बैमपार फॉर्म में आती है और उसका ब्लड सकड़ने ही वाली होती है कि तब ही पीछे से सी हो की यवाज आती है और उसकी यवाज सुनते ही हमारी फीमेल लीड वहाँ से चली जाती है और गाईज अगर आप लोग नहीं चाहते हो कि मैं भी बैमपार फॉर्म में आ जाओं तो प्लीज चाहो और मेरे चैनल को जाकर सब्सक्राइब करो विकॉज जब आप लोग सब्सक्राइब करते होना तो मुझे डेली वीडियोस को अप्लोड करने के लिए मोटिवेशन मिलता है और बैक मारी के जाने के बाद हमारा मेल लीड कहरा होता है कि प्लीज मत जाओ अट लिस्ट मुझे नाम तो बता दो अपना बैक मारी रीवर के पास जाकर अपना मुझ धुलती है और कहती है कि मैं वेंपार क्लैन से जरूर हूँ बट मैं वेंपार नहीं हूँ सीहो के डेट डाउंक टर्यानी की वैस से पूछते हैं कि जेमिन की हालत कैसी है तो बताते हैं कि Jiman की हालाद बिल्कुल सही है क्योंकि उसके बलड से है टाइम पे निकाल लिया गया था एंड दिन वो सीहो से कहते हैं कि तु मेरे साथ चलो क्योंकि मुझे तुम से बाते करनी है CEO के डैट कहते हैं कि तेरे behavior बहुत ज्यादा गन्दा होता जा रहा है and तू हर रात कहां गाय हो जाता है तो CEO अपने डैट से sorry बोलता है and कहता है कि मैं कोई भी punishment लेने के लिए तैयार हूँ तो उसके डैट कहते हैं कि मैं तुझे इस time तो punish नहीं कर रहा हूँ बट अगली बार मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं तो सीहो कहता है कि मुझे लगता है कि स्कूल की रूल सब के लिए इक्वेल होने चाहिए सो आप प्लीस मेरे टीचर की तरह मुझे पनिश्मेंट दीजे ना कि मेरे डैड की तरह आप मुझे बचाईए एंड यहां पे सीहो के डैड वास लाइग क्या करू मैं इस लड़के का सीहो जेमिन की पास आता है और उससे कहता है कि क्योंकि तेरी तेवित खराब है तो तुझे सिर्फ और सिर्फ खिचड़ी खाने को मिलेगी एंड कल तो हमारा मीट ते है बट तो भूलकर भी मीट को खाना नहीं तो जेमिन कहता है कि क्यों तो सीहो कहता है कि यह सीक्रेट है नग्श्ट मॉर्णिंग जब स्कूल के सभी बच्चे मीट खाते हैं तो उन सभी का पेट साथ में खराब जाता है एंड उन सभी की हालत तो देखने लाइक थी मतलब कि उन सभी को साथ में जाने के लिए वाश्रूम कम पड़ जाती है एंड देन बेचारों को खेतों में जाना पड़ता है कुछ सैनिक्स आपस में बात कर रहे होते हैं एंड कहते हैं कि आज हमारे खेतों को तो कुछ जादा ही फर्टिलाइजर मिलने वाला है तो दूसरा कहता है कि फर्टिलाइजर माइबर्ट ऐसे फर्टिलाइजर का खाना तो आई तिंग कुछे भी न खाएं कि क्या तुम्हें पता भी है कि हमारे class के बच्चों की हालत किया है सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा गंदा Lloyd खाने के करण बट backmari के dad उन्हें sorry बोल रहे होते है एंद कहते हैं कि मैंने कुछ भी नहीं किया है आप जा कर वापस चेकर सकते हैं क्योंकि cello को सप्लाई करते हैं जेमिन भी कहता है कि आए थिंक ये अंकल सही कह रहे हैं हमें एक बच चेकिंग कर लेनी चाहिए बट वो सभी उसकी बात मानते नहीं है और बैकमारी के डैट को पकड़ लेते हैं तब ही वहां पर बैकमारी आती है और अपने डैट की हेल्प करने की कोश रहा होता है कि तुम तो एक अच्छी लड़की नहीं हो फिर भी मुझे ऐसा फिल क्यों हो रहा है अपने आपको कंट्रोल करता है जेमिन तुझे पढ़ाई पर ध्यान देना है लड़की नहीं वहीं दूसरी तरह बैकमारी के घर में अगेन मीटिंग चल रही होती है जहां देनि और मैं अग्यार चलाओ कि तो एक इस और मैं वहीं डराद चोड़का झाओगी सीह ओजन के पाता है तो चैमिन कहता है कि यह सारे काम तो कौनसे काम गों लेड़के निży पहरत है śmया पर अंदर अंदर है कि बाहर तक सॉफ करदिया तो यहां पर ही स्मायल करता तो जेमिन उसके चेश्ट पे चोट कर निसान देखता है और कहता है कि यह कुछ भी नहीं है तो जेमिन कहता है कि यार मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा की आशकल तू कर क्या रहा है तू प्लीज अपनी पढ़ाई पे ध्यान दे एक्जाम पे फोकस कर वड़ना इस तरह तो तू पास ही नहीं हो पाएगा तो आंके सैनी कहते हैं कि बिना proper permission के हम तो तुम्हें भी ना छोड़े तो फिर ये कौन है तो जेमिन कहता है कि तुम प्लीज इन्हें छोड़ दो क्योंकि ये सारे काम मैंने किये हैं और कल मैं सभी के सामने ये बात accept कर लूँगा यहां पर हमारे मारी के दिल में भी जेमिन के लिए घंटी बजी जाती है फानिली नेक्स्ट मॉर्णिंग जेमिन सब कुछ accept कर लेता है और कहता है कि वो सारे काम मैंने किये हैं वहीं दूसरी तरफ सी हो भी इस बात को accept कर लेता है और कहता है कि ये सारे कम मैंने किये हैं तो दोनों को साथ में punishment मिलती है और उन्हें स्कूल से दो महिने के लिए बाहर कर दिया जाता है और ये सुनने के बाद तो हमारा जे मिन काफी उदास था और ये स्कूल से लिए बाहर निकाल दिया गया है तो जे मिन की मॉम कहती है कि क्या तुम दोनों को बाहर निकाल दिया गया तो CEO कहता है कि नई आंटी सिर्फ और सिर्फ मुझे बट प्लीज आप मेरे मॉम एंड डैट को मत बताएगा कि मैं आपके यहां हूँ वरना मैं तो गया After that यहां पे introduction होता है हमारे जो आरा का जो की एक higher officer की बेटी होती है जेमिन की डैट जो आरा को पहली बार देखते ही उसे अपने घर की बहु बनाने के बारे में सोचते हैं वही दूसरी तरफ हमारे जेमिन का मन पढ़ाई में नहीं लग रहा होता है और वह बार बार बैक मारी के बारे में सोच रहा होता है तबी एक लेडी जेमिन की मॉम को आकर बताती हैं कि जेमिन को रौ मिट खाना है अन्ड ये सुनकर उसकी मॉम बिल्कुल शॉग रो जाती है अन्ड कहती हैं कि उसने तो कच्चा मिट बचपन से लेकर आज तक कभी नहीं खाया तो वो लेड़ी कहती है कि सायद उनका टेश्ट अब चेंज हो गया हो क्योंकि उन्होंने कहा कि वो खुद जाकर मार्केट से ला लेंगे अब बैचारा हमारा जेमिन डिरेक्टली क्या बोलता कि मैं मीट लेने के बहाने बैक मारी को देखने जा रहा हूँ जेमिन जब बैक मारी के डैड की शौप पहुंसता है तो उसकी आखे चिकन पे कम होती है बलकि बैक मारी को जादा धूड़ रही होती है घर जाने के बाद जेमिन की माम उसके सामने मीट रखती है तो जेमिन कहता है कि क्या प्लीज आप मुझे थोड़ा सा चावल दे देंगी और जैर से ही उसकी माम चावल लेने जाती है तो जेमिन को चिकन देखकर उल्टी आने लगती हैं तो वह भाग कर बाहर आता है और सारा का सारा खाना अपने कुट्टे को खिला देता है और कहता है कि तू प्लीज इसे जल्दी से खा ले तभी वहाँ पे जेमिन की मॉम आती है और कहती है कि तू यहाँ पे कर क्या रहा है तो वह अपने खाने पर बैठ जाता है और कहता है कि मैं तो यहाँ अपने डॉक को देखने आया हूँ तो अब तो इसे ख्लीन भी तुबही करना पड़ेगा और बैचारी हमारी सीदी साधी बैक मारी उसका ड्रस ले जाकर पानी में धूलने लगती है और जैसे ही हमारे बैक मारी का हाथ हमारे जेमिन के हैंड में टच होता है तो उसकी तो दिल की धड़कने रुख जाती है after that जेमिन हमारे बैक मारी का हाथ पकड़ता है बट सिर्फ और सिर्फ सपनों में रियल में तो वो अपना हाथ उपर करके अराम से बैठ जाता है मतलब कितना ज़्यादा डरपोंक है यार हमारा जेमिन बैक मारी जेमिन से कहती है कि मेरे डैट को एंड मुझे बचाने के लिए तुम्हारा थेंक्यू सो मच तो जेमिन कहता है कि तूने भी तो हेल्फ की थी ना मेरी जब मुझे स्नेक ने काट दिया था सो बराबर हो गया एंड मुझे ये बता कि तू दिन भर पत्त्रों पे बैठ कर उपर क्या देखती रहती है तो बैकमारी कहती है कि मैं तो आस्मान में तारे देखती हूँ तू भी देखा कर बहुत मज़ा आता है तो जेमिन कहता है कि पागल लड़की तू दिन में स्टार्स कैसे देख सकती है तो बैकमारी कहती है कि तो थोड़ी देर तक वेट कर फिर तुझे भी दिखने लग जाएंगे वहीं दूसरी तरफ हमें एक छोटे से गाउं की रिंग दिखाई जाती है जहां पे लोग आपस में फाइट करने वाले होते हैं तभी वहां पे हम एक परसन को देखते हैं जो कि फाइट देखने वालों से पैसे कलेट कर रहा होता है तभी उसे एक आदमी पकड़ लेता है और कहता है कि मैं यहां से 10 दिनों के लिए गायब क्या हो गया तो फाइट करने के लिए इसे ले आया क्या तुम मुझे इस बिजनिस से बाहर निकाला चाता है तो बेचारा वो आदमी कहता है कि प्लीज पहले तुसकी फाइट देख ले दिन बाद में मझे घ्यान देना तो सेकेंड परसन वास लेक ओके एंड जो फाइट होने वाली थी वो किसी और के बीच में बलकी हमारे सी हो एंड एक जीते जागते हलक के बीच में होने वाली थी मैं उसे हलक इसले कह रही हूँ क्योंकि मुझे उसका नाम नहीं पता है जिसमें हमारा सी हो काफी इसली जीत जाता है एंड पैसे पाने के बाद तो काफी ज़्यादा खुश भी होता है वहीं दूसरी तरफ हमारी बैक मारी को गुश गुणडे परिशान कर रहे होते हैं तो वो बिचारी उनसे फाइट करती है तब ही वहाँ पे सी हो जाता है एंड उसकी हल्प करता है एंड यहां पे हमारा सी हो बैक मारी से कफी ज़्यादा इन्फरस हो जाता है वहीं दूसरी तरफ जैमिन के डैट जैमिन को साधी की लिए मना रहे होते हैं बड जैमिन कहता है कि डैट कुछ ज़धा जल्दी नहीं हो रही आपको क्योंकि मैं अभी शादी नहीं करना चाहता हूँ The next scene में हम Jamin and Zeeho को साथ में बैठे देखते हैं तो Siho कहता है कि तो शादी क्यों नहीं कर लेता है कर ले अराम से क्योंकि तू तो अपने पिता श्री की बात कभी टालता नहीं है कहीं तुझे कोई और तो पसंद नहीं आ गई है हम जल्दी बता कौन है वो तो Jamin कुछ भी नहीं बोलता है तो Siho कहता है कि क्या तुझे कोई लड़की पसंद नहीं है बट मुझे तो है जिससे मैं शादी करना चाहता हूँ अभी तक तो मैं उससे मिला भी नहीं हूँ अब तो भी बता दे कि तुझे कौन पसंद है तो Jamin मुस्कुराते वे कहता है कि मुझे तो एक ऐसी लड़की पसंद है जो कि बिल्कुल फ्लावर की तरह है अज़ जम मैंने उससे पहली बार देखा था था न तो मुझे लगा था कि वो तो इस दुनिया की है ही नहीं मतलब कि क्या अब हुमारे Jamin भाई को एलियन पसंद है जो कि इस दुनिया से बाहर की है आफ्टर देट दोनों बेस्ट फ्रेंड्स एक ही लड़की को याद करते हैं अपनी अपनी तरीके से उसकी तारीफ करते हैं इसी लड़ ट्राइंगल के साथ हमारा ये एपिसोड यहीं पर खतम हो जाता है थैंकी सो मच गाइस फॉर वाचिंग मैं एक्स्प्लेनेशन से सेफ एंड हेल्दी बाई बाई